देखिए, उस वक्त तक इस तरह की गंभीर घटनाएं नहीं हुई। छोटा मोटा चलता है, व्यवस्था बिगड़ती है, हम भी समझते हैं जब इतनी बड़ी <clears throat> रेला चला आ रहा हो तो थोड़ी बहुत व्यवस्था ऊपर नीचे हो जाती है, कोई परफेक्ट सिचुएशन नहीं आ पाती। तो हमने कोई आपको तकलीफ भी नहीं दी, कोई शिकायत भी नहीं की। लेकिन ज्यों-ज्यों भीड़ बढ़ती जा रही है और काफिला राजधानी की तरफ आना शुरू हुआ, इनकी बौखलाहट भी साथ-साथ बढ़ती चली गई। तभी इन्होंने कोविड का हंगामा किया और कोविड का हंगामा सिर्फ और सिर्फ राहुल गांधी के लिए, सिर्फ और सिर्फ Bharat Jodo Yatra के लिए, सिर्फ कांग्रेस पार्टी के लिए, बाकी तमाम इनके आयोजन चल रहे हैं, कोई नहीं रुक रहा। मैंने अभी कल एक ट्वीट किया था, ओम बिरला जी का अस्पताल में कंबल वितरण समारोह, राम मनोहर लोहिया अस्पताल में किसी ने मास्क नहीं पहना हुआ, भीड़ जमा रखी, अस्पताल जैसी संवेदनशील स्थान पर जहां इंफेक्शन फैलने का डर होता है, वहां आप लोकसभा स्पीकर जो दो दिन पहले मास्क लगाकर पूरा संचालन कर रहे थे संसद का, अस्पताल में कंबल वितरण कर रहे हैं बिना मास्क के। तो नियम भी आपने सिर्फ हमारे लिए बिना घोषित किए हमें बदनाम करने की कोशिश की, साहब नियम का पालन नहीं हो रहा। अरे साहब नियम घोषित तो करिए तब हम पालन करेंगे ना, नियम आपने घोषित नहीं किए थे। तो षड्यंत्र बढ़ते चले गए ज्यों-ज्यों Bharat Jodo Yatra राजधानी के करीब आने लगी। और इनकी IB ने इनको रिपोर्ट दी, हमें भी मालूम है क्योंकि कुछ साथी हमारे भी होते हैं विभागों में, कि समर्थन, जन समर्थन जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। तो जो इनको शुरू में अंदेशा था कि अरे साहब ये चलेंगे नहीं पूरा, ये बीच में चले जाएंगे, ये जो ब्रेक है ना इसमें विदेश जाने वाले हैं, ये सारी जो बातें व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी ने फैलाई थी वो सब सबके सामने जाहिर हो चुका है। अब ये परेशान है। अब परेशानी में ये किस स्तर पर जा रहे हैं वो देखकर हमें घबराहट हो रही।